हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Rudra और आज मैं आपको रिफाइंड ऑयल कैसे बनता है वो डिटेल में समझाने वाला हूँ। रिफाइंड ऑयल के बारे में जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। फर्स्ट, कोई भी रिफाइंड ऑयल कैसे बनता है? सबसे पहले रिफाइंड ऑयल बनाने के लिए जो सीड्स उपयोग में लाए जाते हैं वह रिजेक्टेड सीड्स होते हैं। सेकंड, रिफाइंड ऑयल बनाने के लिए पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यूज़ किए जाते हैं। थर्ड, रिफाइंड ऑयल बनाने के लिए बारह प्रकार के केमिकल्स उपयोग में लाते हैं। फोर्थ, वह तेल को फिल्टर करने के लिए एक हेक्सिन नाम का एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट उपयोग में लाते हैं। हेक्सिन यह एक क्लीनिंग एजेंट है। फिफ्थ, यह हेक्सिन आरोग्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। इसके कारण हमारे शरीर में बहुत सारी अलग अलग तरह की बीमारियाँ पैदा हो सकती है, जैसे कि polyneuropathy, muscular weakness, headache, dizziness यानी आलस्य, गिडीनेस यानी चक्कर आना, स्लाइट नोसिया यानी सुन्नता, मानसिक थकावट, मांसपेशियों की कमजोरी, दृष्टि धुंधली होना, शारीरिक थकान, न्यूरोटॉक्सिक प्रभाव पड़ता है। सिक्स्थ, उसमें निर्लेप यूज़ किया जाता है, इससे कैंसर होने की संभावना बढ़ती है। सेवन्थ, उसमें निकल यूज़ किया जाता है, उससे कैंसर होने की संभावना बढ़ती है, उससे रेस्पिरेटरी सिस्टम, लीवर और स्किन के कैंसर होते हैं। एट्थ, इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाया जाता है और भी दूसरे प्रिजर्वेटिव्स मिलाए जाते हैं, वह बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होते। इसके कारण यूल्सर्स यानी छोटे और बड़े आंतों में घाव भी हो सकते हैं। नाइन्थ, रिफाइनिंग प्रोसेस में bleaching, dewaxing, deodorising, degumming, acid treatment, alkali treatment किए जाते हैं। इन हानिकारक प्रक्रियाओं के कारण तेल में का क्लोरोफिल कंटेंट, फ्लेवर और पोषक तत्व कम हो जाते हैं। टेंथ, ये सब प्रोसेस होने के बाद उस तेल को 240 डिग्री सेल्सियस के तापमान में डिस्टिल किया जाता है, जिससे तेल के सारे पोषक तत्व खत्म हो जाते हैं। Eleventh, this eventually impacts with increased oxidization and rancidity in the edible oil. Twelfth, ये आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है और उम्र बढ़ाने के लंबे समय की क्षतिपूर्ति करना कठिन बना सकता है। फेफड़े की और आपके मांस मस्तिष्क में रक्त परिसंचरण में कमी के कारण आपको कई श्वास और अन्य कठिनाइयों का अनुभव हो सकता है। थर्टीन, जब हम कार्डियक प्रॉब्लम्स यानी हृदय से जुड़े रोग पे आते हैं तो हम बहुत सावधान हो जाते हैं, लेकिन रिफाइंड ऑयल से कार्डियक प्रॉब्लम्स होने की संभावना बढ़ती है।
फोर्टीन, यह रिफाइंड ऑयल आपके दिल के लिए स्लो पॉइजन है। रिफाइंड ऑयल के वजह से हार्ट अटैक आने की संभावना बढ़ती है और ट्रांसफैट बढ़ता है। अब आप ही बताएँ कि रिफाइंड ऑयल हमारे सेहत के लिए अच्छा है या नहीं। रिफाइंड ऑयल की जगह आप लाकड़ी घाना का तेल या कच्ची घानी का तेल खा सकते हैं या आप कम से कम फ़िल्टर ऑयल तो खा सकते हैं। अगर हमें रिफाइंड ऑयल की वजह से कोई डिसीज़ हो गया तो हमें, हमारे बहुत पैसे खर्च हो जाएँगे, लेकिन जब हमने लाकड़ी घाना तेल या फ़िल्टर ऑयल खाया तो हमारे डिसीज़ बहुत कम हो जाएँगे और हमारे पैसे भी ज़्यादा खर्च नहीं होंगे। इसलिए मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप रिफाइंड ऑयल के जगह फ़िल्टर ऑयल या लाकड़ी घाना का तेल ही खाइए। अगर आपको मेरा ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिए और एक लाइक भी कर दीजिए। आपको अगली कौन सी वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगली वीडियो तक बाय बाय।